हेलो फ्रेंड्स, वंस अगेन स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Earning Funda में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे candlestick pattern के विषय में। फ्रेंड्स, जब Technical Analysis की बात आती है तो वहाँ पर कैंडल स्टिक्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। बट अगर आप यूट्यूब में जाएंगे या गूगल में जाकर के candlestick patterns कीवर्ड डाल करके सर्च करेंगे तो आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार से बहुत डिफ़िकल्ट और कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मेशंस शो होंगे। तो आपके माइंड में कहीं ना कहीं ये आता है कि यार क्या मुझे Technical Analysis सीखने के लिए या candlestick pattern सीखने के लिए इतने सारे फॉर्मेशन याद रखने पड़ेंगे, इतनी सारी कैंडल्स के नाम याद रखने पड़ेंगे, इनकी वर्किंग याद रखनी पड़ेगी। तो इन सब हेडेक की वजह से कहीं ना कहीं जो एक नॉर्मल इन्वेस्टर है या जो बिगिनर है stock market में जो लोग, उनके माइंड में ये आता है कि कौन इतनी झंझट करे, कौन इतने सारे पैटर्न्स को याद रखे, इसकी बजाय वो शॉर्टकट को प्रेफरेंस देते हैं। और फिर चालू होता है खेल टिप्स प्रोवाइडर्स का, टेलीग्राम चैनल्स का। वहाँ पर आप जाते हैं, अपनी हार्ड अर्न मनी उनको देते हैं और उनके टिप्स के चक्कर में आप उलझ करके रह जाते हैं और अल्टीमेटली आप कभी भी प्रो ट्रेडर की दिशा में आगे नहीं बढ़ पाते हैं। एक प्रोफेशनल ट्रेडर बनने की दिशा में जो पहली सीढ़ी है candlestick pattern, उसमें आप उलझ करके रह जाते हैं, जस्ट बिकॉज लोगों ने candlestick pattern को काफ़ी डिफिकल्ट बना दिया है, जबकि candlestick pattern को समझना बहुत बहुत आसान है फ्रेंड्स। यकीन मानिएगा, हमारे चैनल Earning Funda में आपने पहले भी हमारी काफ़ी सारी वीडियोज़ देखी हैं। सो, इन वीडियोस में हमने हर एक चीज़ को बहुत सिंप्लीफाइड करके बताने की कोशिश करी है। जैसे आप ट्रेंड लाइन की ये वीडियो देखेंगे, इस मैजिक टूल से ट्रेंड लाइन बनाना बहुत आसान हो गया। ऐसी बहुत सारी ट्रेनिंग वीडियो हमने हमारे चैनल Earning Funda में अपलोड करी है। सो, अभी तक आपने हमारे चैनल Earning Funda को सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन बटन को जरूर ऑन कर दीजिए। सो, आइए फ्रेंड्स, आज हम समझते हैं candlestick pattern को बिल्कुल आसान शब्दों में। एक नया ट्रेडर बहुत आसानी से candlestick pattern को समझ सकता है, रीड कर सकता है और टेक्निकल एनालिस्ट बनने की दिशा में, प्रो ट्रेडर बनने की दिशा में पहला कदम वो ले सकता है। तो आइए हम candlestick pattern को समझते हैं। फ्रेंड्स देखिए, candlestick pattern बहुत इजी है। अभी तक आपने जितने भी कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मेशन सुने हुए हैं उनको माइंड से निकाल लीजिए। candlestick patterns को हमने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है जिससे आपको समझने में बिल्कुल आसानी हो। इसके अलावा तीसरा सिंगल candlestick pattern नहीं होता है, ये ध्यान रखना है आपको। सिंगल candlestick pattern ओनली दो होते हैं। फर्स्ट है मोमेंटम कैंडल्स और दूसरा है इनडिसीजन candle. मोमेंटम candle और इनडिसीजन candle में फ़र्क क्या होता है इसको समझिएगा। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि ये जो कैंडल्स हैं ये फॉर्म कौन करता है, कैसे फॉर्म होती हैं ये।
ये फॉर्म होती है बायर और सेलर की एक्टिविटी की वजह से। बायर और सेलर की जो भी एक्टिविटी हो रही है उसको कैंडल्स जो है ग्राफिकल व्यू में आपके सामने प्रस्तुत करती है, एक चित्र के रूप में आपके सामने प्रस्तुत करती है, ताकि आप उनकी एक्टिविटी को पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में, उनकी जो स्टोरी रही है उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में उसको आप आसानी से समझ सकें। अगर 15 मिनट की candlestick आप देख रहे हैं तो 15 मिनट के दौरान बायर और सेलर की क्या एक्टिविटी हुई है वो आपको candle जो है ग्राफिकल व्यू में चित्र के रूप में दर्शाती है। तो अब हम बात करते हैं मोमेंटम candle की। मोमेंटम candle में ये जो पहली candle दिख रही है आपको मेरी स्क्रीन पर लेफ्ट साइड पे, ये कहलाती है ग्रेव स्टोन डोजी। मैं अगेन कहना चाहूँगा, नाम पर मत जाइएगा, नाम आपको बिल्कुल भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है। इस candle का कॉन्सेप्ट समझिए। आपको सिर्फ दो candle याद रखनी है, मोमेंटम candle और इनडिसीजन candle. तो ये पहली जो candle है ये ग्रेव स्टोन डोजी है। अब इसका कॉन्सेप्ट समझिए, ये candle बनी क्यों, कैसे बनी, ये सेलर और बायर ने क्या एक्टिविटी करी कि इस प्रकार की candle फॉर्म हुई। अगर इस लॉजिक को आप समझ गए तो Technical Analysis आपके लिए बहुत बहुत आसान हो जाएगा, बिल्कुल बच्चों का खेल हो जाएगा Technical Analysis, बिल्कुल भी आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। तो आप देखिए ये candle बनी कैसे, ये जो है यहाँ पर इसकी स्मॉल बॉडी बनी है। स्मॉल बॉडी का मतलब यहाँ पर ही इसकी ओपनिंग हुई है और यहाँ पर ही इसकी क्लोजिंग हुई है। अब जब इसकी ओपनिंग हुई, ओपनिंग होने के बाद इस पर बायर्स का डोमिनेशन रहा, बायर्स प्राइस को ऊपर लेकर के गए, धीरे धीरे ऊपर ले जाने के बाद एक सर्टेन पॉइंट पर, ये जो है एक सर्टेन पॉइंट है, यहाँ पर हाई फॉर्म हुआ। हाई फॉर्म होने के बाद सेलर्स यहाँ से चार्ज में आए, सेलर इन चार्ज, सेलर्स यहाँ पर चार्ज में आए, उन्होंने प्राइस को टेक ओवर किया और पूरी फोर्स के साथ नीचे की ओर प्रेस करना चालू किया, हैवी सेलिंग चालू हुई और प्राइस जहां से ओपन हुई थी उसी जगह पर सेलर्स ने ला करके प्राइस को पटक दिया। तो ये एक मोमेंटम candle है। यहाँ पर बायर और सेलर के युद्ध में, बायर और सेलर के वॉर में सेलर की विजय हुई है, सेलर आर विनर्स। यहाँ पर सेलर इस वॉर को जीत चुके हैं, इस वजह से इस प्रकार की candle फॉर्म हुई है। ओके, सो ये ग्रेव स्टोन डोजी कहलाती है। इस प्रकार की candle को जब आप देखेंगे तो आपको ये मान करके चलना है कि मार्केट में बेरिश मोमेंट आ सकता है, बट ये candle अगर चार्ट में हर जगह बन रही है तो हर जगह इसका महत्व नहीं होता, इसकी भी पोजीशनिंग होती है। वो मैं आपको आने वाली वीडियो में बताऊंगा कि इस प्रकार की candle आपको कहाँ पर दिख रही है तो आप उसको बेरिश मोमेंट समझे। इन बिटवीन अगर मान लीजिए चार्ट में इन बिटवीन कहीं पर दिख रही है तो हर जगह इसका इंटरप्रिटेशन बेरिश मोमेंट की नहीं होती, बट कुछ पर्टिकुलर लोकेशन होती हैं, कुछ पर्टिकुलर पॉइंट होते हैं, वहां पर इस प्रकार की candle बन रही है तो बहुत हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड मिलेंगे आपको बेरिश साइड के। ओके, सो हमारे चैनल के साथ बने रहिए, मैं बहुत जल्द आपको पोजीशनिंग वाली वीडियो भी अपलोड करके दूंगा। सेकंड candle की तरफ हम बढ़ते हैं। ये जो सेकंड candle दिख रही है आपको, इसको ड्रैगन फ्लाई डोजी कहा जाता है, dragon fly doji. Okay, again मैं रिपीट करना चाहूंगा, नाम पर मत जाइए, उसके लॉजिक को समझिए। अब इसमें क्या हुआ है, प्राइस यहाँ पर ओपन हुआ और यहाँ पर ही क्लोज हुआ है, ये इसकी स्मॉल बॉडी बनी है। तो इसमें भाई मार्केट में मान लीजिए ये 15 मिनट की candle है या वन डे की candle है, वन आवर की candle है, टाइम फ्रेम कोई भी ले सकते हैं आप। तो एग्जाम्पल के लिए मान करके चलते हैं हम, ये 15 मिनट की candle है। तो 15 मिनट के दौरान स्टोरी क्या हुई है, इस स्टोरी को समझिए, candle के पीछे की कहानी को समझिए। यहाँ से प्राइस ओपन हुआ, इसकी बॉडी यहाँ पर बनी है, यहाँ से प्राइस ओपन हुआ और सेलर्स इसको नीचे लेकर के गए, बट एक सर्टेन लेवल, एक सर्टेन पॉइंट से बायर्स ने चार्ज लिया प्राइस का और बायर्स यहाँ से प्राइस को डोमिनेट करते हुए ऊपर लेकर के आ रहे हैं। इस जगह से प्राइस को ऊपर लेकर के आ रहे हैं। यहाँ प्राइस को हैवी रिजेक्शन मिला है, हैवी सपोर्ट मिला है, I am sorry, यहाँ पर प्राइस को हैवी सपोर्ट मिला है और बायर्स प्राइस को ऊपर लेकर के आ रहे हैं एंड बायर्स ने प्राइस को बिल्कुल अपने मोमेंट में रखा है, अपने कंट्रोल में रखा है। जहां पर प्राइस की ओपनिंग हुई थी वहां पर ही बायर्स ने प्राइस को ला करके छोड़ा है। यानी इस candle के थ्रू हमें ये पता चलता है कि इस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम पर 15 मिनट पर बायर्स का वर्चस्व है, बायर्स इस वॉर में जीते हैं, बायर्स आर विनर्स। तो इस प्रकार की candle ड्रैगन फ्लाई डोजी आपको दिखती है तो आपको बुलिश इंडिकेशन मान करके चलना है। एंड अगेन सेम थिंग, हर जगह इन बिटवीन चार्ट में बन रही है तो हर जगह इसका इंटरप्रिटेशन बुलिश नहीं होता, बट ओवरऑल इंटरप्रिटेशन इसका बुलिश होगा। और जिस लोकेशन पर इसको देखना है हमें, जहां पर इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत हाई हो जाती है, आने वाली वीडियोस में मैं बताऊंगा, पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है कैंडल्स की। ओके, नेक्स्ट candle, ये जो ग्रीन candle देख रहे हैं आप, बिल्कुल ग्रीन भरी हुई candle है, इसको बोला जाता है बुलिश मारूबोजू। बुलिश मारूबोजू, इसमें क्या हुआ है, यहाँ पर प्राइस ओपन हुआ और जब प्राइस ओपन हुआ, ओपनिंग से ही बायर पूरी तरीके से चार्ज में है, पावर में है, बायर्स के ही हाथ में पूरा कंट्रोल है, अपने वर्चस्व में, में बायर ने प्राइस को लिया हुआ है और प्राइस बिल्कुल हाई पर, उस 15 मिनट के हाई पर जा करके क्लोज हो रही है। तो यहाँ पर पूरी तरीके से बायर का कंट्रोल है, तो ये कहलाएगी बुलिश मारूबोजू, मोमेंटम candle है ये। दूसरी candle है आपकी बेरिश मारूबोजू। बेरिश मारूबोजू में क्या हुआ है, प्राइस यहाँ ओपन हुआ है ऊपर और पूरे टाइम फ्रेम पर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर सेलर्स का कंट्रोल रहा है, सेलर्स ने प्राइस को डोमिनेट किया है, प्राइस को ड्राइव किया है और नीचे ला करके प्राइस को पटक दिया है। तो ये कहलाती है candle बेरिश मारूबोजू। एंड ये जो दोनों candle देख रहे हैं आप, ये भी मारूबोजू का ही एक प्रकार है। ओके, ये बुलिश मारूबोजू है, ये बेरिश मारूबोजू है। बट इसमें हुआ क्या है, यहाँ पर प्राइस ओपन हुई, प्राइस ओपन होने के बाद में कुछ समय के लिए प्राइस नीचे गई है, सेलर का कंट्रोल कुछ समय के लिए रहा है, बट यहाँ से प्राइस को ज़बरदस्त सपोर्ट मिला है बायर्स का और बायर्स ने प्राइस का चार्ज लिया है एंड नाउ बायर्स प्राइस को ड्राइव कर रहे हैं और ड्राइव करते हुए वो बिल्कुल टॉप पर लेकर के गए हैं प्राइस को। तो यहाँ पर भी बायर्स की विजय हुई है। तो किसी भी candle को आप देखें तो बायर और सेलर के प्रोस्पेक्टिव से देखें कि इस candle में हुआ क्या है, एग्जैक्टली क्या हो रहा है इस candle में, तो आपको Technical Analysis करने में बहुत आसानी होगी।
इजीली आप Technical Analysis कर पाएंगे। सेकंड candle आप देखते हैं रेड candle, तो यहाँ पर क्या हुआ है, प्राइस इस जगह पर मिड ऑफ द candle यहाँ पर ओपनिंग हुई है। ओपनिंग होने के बाद कुछ समय के लिए बायर्स ने प्राइस को ऊपर लेकर के गए हैं एंड यहाँ से अगेन सेलर्स चार्ज में आए हैं। सेलर्स ने प्राइस को अपने कंट्रोल में लिया है और पूरी फोर्स के साथ प्राइस को नीचे की तरफ प्रेस किया है। यहाँ से हैवी रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा है प्राइस को। सेलर्स ने पूरी तरीके से बिकवाली करी है और पूरे फोर्स के साथ प्राइस को नीचे की तरफ प्रेस किया है और बिल्कुल डाउन में ला करके प्राइस की क्लोजिंग मिली है। तो ये बेरिश मोमेंटम कहलाएगी। जब ऐसी candle दिखती है तो हमें बेरिश साइड के लिए रेडी रहना है। अब नेक्स्ट candle की तरफ हम बढ़ते हैं। ये जो है हैमर है, ओके, बुलिश हैमर कह सकते हैं आप। अब इसमें क्या हो रहा है, प्राइस यहाँ पर ओपन हुआ है। ओपन होने के बाद यहाँ से नीचे की तरफ गया है प्राइस, बट यहाँ पर उसे हैवी सपोर्ट मिला है, बायर्स ने चार्ज लिया है प्राइस का और पूरी फोर्स के साथ बायर्स प्राइस को ड्राइव करते हुए ऊपर लेकर के आए हैं और अपनी ओपनिंग के ऊपर क्लोजिंग दी है। तो इस प्रकार की candle आपको दिखती है, तो ये मोमेंटम candle है, बुलिश मोमेंटम candle है। Okay, candles bullish momentum candle है। अगेन आप ये जो रेड candle देख रहे हैं इसको इन्वर्टेड हैमर कहा जाता है और कई बार इसको शूटिंग स्टार भी कहा जाता है, शूटिंग स्टार भी कहा जाता है, इन्वर्टेड हैमर भी कहा जाता है, दोनों का सेम नाम है। बट इसकी लोकेशन इंपॉर्टेंट होती है कि ये कहाँ पर बन रही है, उसके अकॉर्डिंग आपको ट्रेड लेना होता है। तो इस candle में आप देखेंगे यहाँ पर ओपनिंग हुई है। ओपनिंग के बाद में कुछ समय तक बायर्स इसके चार्ज में रहे हैं, बट जब सेलर्स ने प्राइस को अपने कंट्रोल में लिया है तो वो पूरी फोर्स के साथ नीचे की तरफ ड्राइव करते हुए प्राइस को लेकर के आए हैं और बिल्कुल डे टाइम फ्रेम के लो पर जो है प्राइस की क्लोजिंग दी है। तो इस प्रकार की candle आपकी बेरिश मोमेंटम candle कहलाएगी। तो इन कैंडल्स को आपको ध्यान रखना है। अब कैंडल्स के पीछे का लॉजिक आप समझ गए हैं, तो ये सारी मोमेंटम कैंडल्स। अब आते हैं हम इनडिसीजन candle में। इनडिसीजन candle में क्या हो रहा है, देखिए बायर और सेलर के प्रोस्पेक्टिव से ही रीड करने की कोशिश करेंगे हम कैंडल्स को। ये जो है आपकी डोजी है candle, doji candle like plus sign की तरह दिखती है, जिसमें आपका बॉडी बहुत छोटी होती है या ना के बराबर बॉडी होती है। तो यहाँ पर हुआ क्या है, यहाँ पर प्राइस ओपन हुई है। ओपन होने के बाद इसको बायर ऊपर लेकर के गए हैं, सेलर नीचे लेकर के आए हैं और सेलर ने फिर डाउन साइड की तरफ प्राइस को मूव किया है, लेकिन यहाँ से फिर से बायर कंट्रोल में आ गए और बायर ने फिर प्राइस को ऊपर लेकर के गए और जहाँ पर ओपनिंग हुई थी वहाँ पर ही क्लोजिंग हुई है। तो यहाँ पर क्या हुआ है, आप कह सकते हैं कि ये ड्रॉ हुआ है। जैसे मैच होता है, मैच में अगर दोनों ही टीमें बराबर स्कोर करें तो कोई निर्णय नहीं निकला, कोई डिसीजन नहीं निकला, मैच ड्रॉ हो गया। तो उसी प्रकार की सिचुएशन यहाँ पर बनी है। बायर और सेलर के बीच में वॉर हुई, लेकिन यहाँ पर कोई भी विजयी नहीं हुआ, यानी इनडिसीजन है, अनिश्चितता है, कोई भी डिसीजन नहीं हो पाया है, इनडिसीजन candle है। तो इस प्रकार की जब candle बनती है तो ये अकेली candle पावरफुल नहीं होती, इसके बाद हमें दूसरी candle का वेट करना होता है और उसके अकॉर्डिंग हमें ट्रेड लेना होता है। कई बार आप देखते हैं डोजी बनती है, डोजी बनने के बाद पैटर्न फेल हो जाता है। उसका रीज़न यही है कि हमें पूरी नॉलेज नहीं होने की वजह से हम हर कहीं जहां पर भी डोजी बनी और वहां पर हम ट्रेड लेना चालू कर देते हैं। डोजी के भी इंपॉर्टेंट पोजीशन है, चार्ट में किस पोजीशन पर डोजी बन रही है वो इंपॉर्टेंट है और उसके बाद वाली candle भी इंपॉर्टेंट है। तो आने वाले समय में मैं कल या परसों में नेक्स्ट वीडियो भी अपलोड करूंगा पोजीशनिंग के रिगार्डिंग कि इन कैंडल्स की पोजीशन कहां पर बन रही है, उसके अकॉर्डिंग आपको ट्रेड लेना होता है। Okay friends, so next candle हम देखते हैं। ये जो candle आप देख रहे हैं रेड वाली, ये है bearish spinning top. Bearish spinning top, इसमें क्या हुआ है, इसमें भी इनडिसीजन आपको क्लियर नजर आ रहा है। प्राइस जो है यहाँ पर ओपन हुआ है, ओपन होने के बाद बायर्स ने ऊपर लेकर के गए, सेलर्स प्राइस को नीचे लेकर के आए, फिर से सपोर्ट मिला, बायर्स प्राइस को ऊपर लेकर के आने की कोशिश करी उन्होंने, बट ओपन प्राइस से ऊपर नहीं ले जा पाए और ओपन प्राइस के नीचे क्लोजिंग मिली। इस वजह से रेड बॉडी बनी, बट इनडिसीजन है यहाँ पर भी, बायर और सेलर के बीच में इनडिसीजन है, निर्णय नहीं हो पाया है कि हमें अपसाइड पर जाना है या डाउन साइड पर जाना है, तो ये कहलाती है इनडिसीजन candle. नेक्स्ट candle है आपकी bullish spinning top. Bullish spinning top में भी सेम स्टोरी हुई है, यहाँ पर प्राइस की ओपनिंग हुई है, सेलर इसको नीचे लेकर के गए हैं, बट यहाँ से बायर्स प्राइस को चार्ज लिया है, बायर्स ने प्राइस को ड्राइव करते हुए वापस ऊपर लेकर के गए हैं। यहाँ से अगेन सेलर्स जो है हावी हुए हैं और सेलर्स ने प्राइस को नीचे की तरफ पुश किया है, ढकेला है और प्राइस को यहाँ पर क्लोजिंग मिली है, जहाँ ओपनिंग थी ओपनिंग से ऊपर क्लोजिंग मिली है, इस वजह से इसमें ग्रीन बॉडी फॉर्म हुई है, तो ये भी एक इनडिसीजन candle है। तो फ्रेंड्स, आपको Technical Analysis में chart pattern में सिर्फ दो कैंडल्स को ध्यान रखना है, मोमेंटम candle और इनडिसीजन candle. आज के बाद आप कभी भी अपना चार्ट लगाएं तो कोई भी कैंडल्स को आप देखेंगे तो उस candle को बायर और सेलर के प्रोस्पेक्टिव से देखिएगा, कैंडल्स के पीछे की कहानी को समझिएगा कि वहां हुआ क्या है। लकीर के फकीर नहीं बनना है हमें। आप जो यूट्यूब में या अदर काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म पर देखते हैं, इस प्रकार से काफ़ी सारे पैटर्न्स आपको दिखाए जाते हैं जिसमें आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि मैं कौन से पैटर्न को याद रखूं, मैं क्या करूं। तो Earning Funda में हमने candlestick patterns को रीड करना आपके लिए आसान बनाया है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और आपको लगता है कि इस वीडियो को शेयर करना चाहिए जिससे और भी सारे हमारे ट्रेडर कम्युनिटी के फ्रेंड्स को बेनिफिट हो सकता है, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए फ्रेंड्स। सो हमारे इस चैनल में बने रहने के लिए, हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद friends. Thank you very much.